ये वीडियो पर्सनली मुझे बनाने में बहुत इंटरेस्ट आया है। उम्मीद करता हूं आपको भी, अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो बहुत मजा आने वाला है और आप कुछ नया सीखेंगे। और इस वीडियो के एंड में जो भी मैं इस वीडियो में सिखा रहा हूं उससे रिलेटेड आपके लिए एक क्वेश्चन भी है, तो मुझे इंतजार रहेगा कि उस क्वेश्चन का आप सही सही आंसर कर पाते हैं कि नहीं। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मेरी fundamental analysis की इस सीरीज को, जो कि 21 वीडियोस की सीरीज थी, इसको आपने खूब प्यार दिया और तब से मुझे बहुत सारी रिक्वेस्ट आई कि इस सीरीज को मुझे आगे बढ़ाना चाहिए। तो आज से मैंने डिसाइड किया है कि इस सीरीज को कुछ और आगे बढ़ाते हैं। और इसमें जो सबसे ज्यादा रिक्वेस्ट थी वो ये थी कि हमें सेक्टर बाय सेक्टर अलग-अलग इंडस्ट्रीज का एनालिसिस करना सिखाइए। तो जैसे हमने बैंकिंग इंडस्ट्री को उस सीरीज में कवर किया था, तो अगर आप वो देखना चाहते हैं तो इस सीरीज को जरूर देख लीजिएगा। लेकिन आगे हम आईटी हो, फार्मा हो, एफएमसीजी हो, बहुत सारी इंडस्ट्रीज को एक एक करके कवर करने वाले हैं, जिससे आप उस सेक्टर में कैसे स्टॉक्स को पिक करना है इसको सीख सकें। और आज ना एक मेरा पर्सनल फेवरेट सेक्टर है जिसके बारे में डिस्कस करेंगे। बचपन से इसमें मुझे बड़ा पर्सनल अटैचमेंट है, लेकिन उसके बारे में बात करें उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस नए YouTube channel Finology Ticker को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत सारे वीडियोस इस सीरीज में भी इस चैनल पे आने वाले हैं। काफी रेगुलरली इस चैनल पे वीडियोस आते रहेंगे, क्योंकि पर्सनली मैं बहुत रेगुलरली वीडियोस नहीं बना पाता हूं, इसलिए भी जरूरी था कि एक और चैनल हो जहां पूरी टीम मिलकर रिसर्च करे और मैं अगर अवेलेबल ना भी हूं तो भी रेगुलरली वीडियोस आते रहें। तो इस चैनल को सब्सक्राइब इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके जरूर कर लीजिएगा, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो अब मैं बताता हूं कि आज हम डिस्कस करने वाले हैं अम्यूजमेंट पार्क इंडस्ट्री के बारे में। इंडिया में कुछ लार्ज साइज पार्क्स हैं। इमेजिका है जो इंडिया में सबसे बड़ा है, वंडरला है, ये सबसे बड़ा चेन है क्योंकि इसके 3 पार्क्स हैं, कोची, हैदराबाद, बैंगलोर में। एस्सेल वर्ल्ड है, इसके अलावा कोलकाता हो, चेन्नई हो, एनसीआर हो, यहाँ पे कई मिड साइज पार्क्स भी हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है। दुनिया भर में यूनिवर्सल स्टूडियोज हो, डिज्नीलैंड हो, ये करोड़ों का बिजनेस इन पार्क्स को चला के करते हैं। तो इंटरेस्टिंग इंडस्ट्री है इंडिया में, इस इंडस्ट्री की ग्रोथ मुझे लगती है। तो चलिए आज इस इंडस्ट्री को एनालाइज करते हैं और जानते हैं कि इंडिया का जो ड्रीम पोस्टर बॉय था इस इंडस्ट्री का, इमेजिका, जिसे इंडिया का डिज्नीलैंड समझा जा रहा था, आखिर ऐसा क्या हुआ कि चालू होने के कुछ साल बाद ही आज लगभग वो बैंकरप्ट होने की कगार पे है। और उसके ऑपोजिट वंडरला, जिसकी ज़्यादा हाइप नहीं थी, जिसको ज़्यादा लोग नॉर्थ इंडिया में शायद जानते भी नहीं है, वो एक के बाद एक 3 पार्क खोल चुका है और आज भी एक हेल्दी बैलेंस शीट, लगभग डेट फ्री है, के साथ 3 पार्क खोल के चौथा पार्क बन रहा है, एक सक्सेसफुल बिजनेस फ्रेंचाइज बन के खड़ा है। क्या फर्क आया दोनों में और कैसे आपको इस इंडस्ट्रीज में कंपनी को एनालाइज करना है, जानेंगे इस वीडियो में। शुरू करने से पहले एक डिस्क्लेमर कि आज जो कुछ भी मैं डिस्कस कर रहा हूं वो एजुकेशनल पर्पस के लिए है, ताकि आप खुद इस तरह की कंपनीज को एनालाइज कर सकें। और क्योंकि इस इंडस्ट्री को अगर आप एनालाइज करना सीखेंगे तो बहुत हद तक आप मल्टीप्लेक्स इंडस्ट्री को एनालाइज करना भी सीख जाएंगे, डायनामिक्स काफी सारे सिमिलर हैं। तो ये सब कुछ एजुकेशनल पर्पस के लिए है, मैं बाय या सेल रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं दे रहा हूं। और जैसे इमेजिका के बारे में हम डिस्कस करेंगे, कई सारी प्रॉब्लम्स आई, तो ऐसा भी नहीं है कि उस पर सबने उम्मीदें छोड़ दी हैं। हो सकता है कोई स्ट्रैटेजिक इन्वेस्टर अगर उस कंपनी में आ जाए जो उसका डेट पे ऑफ कर दे तो उस कंपनी के दिन भी फिर सकते हैं, उसके शेयर प्राइस के दिन भी फिर सकते हैं, होने को कुछ भी हो सकता है। तो बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, एजुकेशनल वीडियो है आपको इंडिपेंडेंट बनाने के लिए। तो चलिए, जैसा मैंने आपको बताया था कि तीन बड़े पार्क्स हैं इस इंडस्ट्री में, एस्सेल वर्ल्ड हो, इमेजिका हो और वंडरला के तीन पार्क्स हो, ये मेजर प्लेयर्स हैं। कुछ स्मॉलर प्लेयर्स एनसीआर में, कोलकाता में, यहाँ पे हैं, लेकिन जो ये बड़े प्लेयर्स हैं इनके पार्क की कैपेसिटी है दस हज़ार लोगों को इनटेक करने की पर डे, यानी एक दिन में ये पार्क दस हज़ार लोगों को एंटरटेन कर सकते हैं, इमेजिका हो या एस्सेल वर्ल्ड हो। तो यहाँ पे ये मल्टीप्लेक्स से काफ़ी सिमिलर है, एयरलाइन से काफ़ी सिमिलर है, क्योंकि इनकी प्रॉफिटेबिलिटी इसी बात पे डिपेंड करती है कि इनके पार्क कितने फुल चल रहे हैं। जैसे एयरलाइन अगर आधी खाली चलेगी तो वो लॉस में चलेगी, मल्टीप्लेक्स अगर बहुत ज़्यादा खाली चल रहे हैं तो वो लॉस में चल रहे हैं। उसी तरह ये पार्क्स भी अगर खाली चल रहे हैं तो लॉस में चल रहे हैं। यानी पहला इंपॉर्टेंट पैरामीटर आता है ऑक्यूपेंसी रेट। दस हज़ार की कैपेसिटी है, लेकिन ऑन एन एवरेज एक दिन में कितने लोग आते हैं। अब यहाँ आप ये भी समझिए कि किन फैक्टर्स से इन पार्क का ऑक्यूपेंसी रेट कम होता है या बढ़ता है। पहली चीज़, अगर एग्जाम्स चल रहे हैं तो क्योंकि बच्चे, यंगस्टर्स इस पार्क में ज़्यादा जाते हैं, तो अगर एग्जाम चल रहा है, एग्जाम सीजन है, तो ऑक्यूपेंसी रेट गिर जाता है। वीकेंड्स पे ऑक्यूपेंसी रेट बढ़ता है, वीकडेज पे कम हो जाता है। अगर बहुत ज़्यादा रेनी सीजन है तो अम्यूजमेंट पार्क में लोग नहीं आते। अगर बहुत ठंडियाँ हैं, विंटर सीजन है, तो वाटर पार्क में लोग नहीं आते। तो इन बहुत सारे कारणों से इनका ऑक्यूपेंसी रेट गिरता है। और एग्जाम फ्री वीकेंड्स जो होते हैं, ब्राइट सनी डेज, उनमें इनका ऑक्यूपेंसी रेट सबसे ज़्यादा होता है। हालांकि ये कई सारे मेजर्स करते हैं, जैसे वीक डेज में school picnics, college picnics arrange कराना, ताकि जो खाली वीक डे पड़ा है उस पर डिस्काउंट में स्कूल्स को टिकट दे दो तो कुछ लोग तो आए, लेकिन फिर भी ऑन एन एवरेज वीकेंड्स पे ही भीड़ ज़्यादा रहती है। तो इन बहुत सारे वेदर और एग्जाम और बहुत सारे कारणों के कारण ग्लोबली ये पार्क्स में ऑक्यूपेंसी रेट पैंतीस चालीस परसेंट, थर्टी फाइव फोर्टी परसेंट के आसपास रहती है। यानी अगर दस हज़ार की कैपेसिटी है तो साल भर का एवरेज ये होता है कि पर डे three point five thousand to four thousand लोग इन पार्क्स में आते हैं। इंडिया में वो एवरेज थ्री थाउजेंड के आसपास है, यानी थर्टी परसेंट के आसपास है। दस हज़ार की कैपेसिटी है तो ऑन एन एवरेज तीन हज़ार लोग इस पार्क में आते हैं। ऑक्यूपेंसी लेवल काफी लो रहता है इन पार्क्स का, बट ग्लोबली यही हाल है। अब सेकेंड चीज आती है कि पर यूजर रेवेन्यू ये पार्क कितना कमा सकता है, एक यूजर से कितना पैसा ये पार्क वसूल सकते हैं। तो on an average week day में टिकट प्राइस आठ सौ, नौ सौ, सात सौ रुपए के आसपास रहता है। वीक एंड में ये पंद्रह सौ, सोलह सौ रुपए के आसपास हो जाता है। अगर हम ओवरऑल एवरेज देखें, पार्क्स टू पार्क डिपेंड करता है, वंडरला थोड़ा सस्ता है, इमेजिका थोड़ा प्रीमियम है, लेकिन ऑन एन एवरेज अगर हम देखें तो ये बारह तेरह सौ रुपये पर यूजर का इनका रेवेन्यू रहता है, प्लस तीन सौ रुपये के आसपास फूड एंड बिवरेज रेवेन्यू या कॉस्ट्यूम, अगर वाटर पार्क है तो लॉकर रेंट और इस तरह का रेवेन्यू होता है दो सौ तीन सौ रुपये के आसपास। ये दोनों को जोड़ लिया जाए तो per user revenue on an average पंद्रह सौ रुपये के आसपास रहता है, फिफ्टीन हंड्रेड।
तो अब देखते हैं कि एक दिन का रेवेन्यू कितना हुआ। रफली लोग आए 3000 लोग नहीं, मैं कहता हूं ये भी आज नहीं तो कल ग्लोबल एवरेज के हिसाब से 40% ऑक्यूपेंसी पे ही चलेंगे, तो हम मान लेते हैं कि 4000 लोग रोज इन पार्क्स में आते हैं और एक इंसान से ये पार्क्स 1.5 थाउजेंड रुपीज कमाते हैं, यानी इनका एक दिन का रेवेन्यू हुआ 4000 into one point five thousand which is 60 lakh rupees. तो एक दिन का रेवेन्यू हुआ 60 लाख रुपीज। अब तो ईयरली रेवेन्यू कितना हुआ, तो हमको 60 लाख इंटू 365 करना है, विच इज इक्वल टू रफली 220 करोड़ रुपीज। यानी इमेजिका जैसा एक पार्क एक साल में 220 करोड़ रुपीज रेवेन्यू कमाता है। ध्यान रखिए ये रेवेन्यू है, ये प्रॉफिट नहीं है, ये तो टोटल पैसा जो यूजर से मिला। अब हम बात करते हैं एक्सपेंसेस की, लेकिन उसके पहले जान लेते हैं कि क्या-क्या चीजें इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो हम देखने वाले हैं कि इन पार्क्स को वैल्यू कैसे किया जाता है, वैल्यूएशन, मोट्स यानी क्या एडवांटेज क्या डिसएडवांटेज है इस इंडस्ट्री को, कॉम्पिटिटर एनालिसिस करने वाले हैं और अल्टीमेटली शेयर का फेयर प्राइस कैसे निकालना है, इन्वेस्ट किस प्राइस पे करना है, किस प्राइस पे नहीं, वो हम देखने वाले हैं। तो चलिए मूविंग बैक टू एक्सपेंसेस, हमने माना कि इमेजिका का साल भर का रेवेन्यू है 220 करोड़ रुपीस। क्या हमारा ये जो कैलकुलेशन है, ये जो अजम्पशन है, ये सही है? क्या सच में 40% ऑक्यूपेंसी होती है? क्या सच में 1500 रुपीज पर यूजर आता है? ये सब कैसे पता चलेगा? तो ये सब आप जाके देख सकते हैं ticker dot finology dot in पे, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे है। और चलिए यहाँ चल के मैं आपको दिखाता हूँ कि एक्चुअली में इमेजिका का ईयरली रेवेन्यू कितना है। तो हमने जैसा आप देख रहे हैं इमेजिका टाइप किया, सिलेक्ट किया और अब मैं ऊपर इस बार से P and L statement select कर रहा हूँ। और जैसे ही पी एंड एल स्टेटमेंट आया, मैंने देखा कि फाइनेंशियल ईयर 19 का इनका ईयरली रेवेन्यू है 240 करोड़ रुपीस। हमने अज्यूम किया था 220, ये है 240, तो हम इसके आसपास ही थे। लेकिन चलिए अगर 240 है तो 240 ही अज्यूम करते हैं। और अब देखिए कि ये तो रेवेन्यू है, इसके बाद पार्क में बहुत सारे पार्क वालों के भी तो खर्चे होते हैं, स्टाफ की सैलरी देना, बिजली का खर्चा, राइड्स की मेंटेनेंस करना और बहुत सारे इससे साफ सफाई का खर्चा, बहुत इससे जुड़े हुए खर्चे, पानी फिल्टर करना होता है, वाटर पार्क है तो बहुत सारे खर्चे होते हैं। तो ये सारे खर्चे को हम कहेंगे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। तो अब जैसा कि आप सेकेंड लाइन पे देख पा रहे हैं कि ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस इस पार्क के हैं 190 करोड़ रुपीस, यानी 240 करोड़ रुपीस जो ये लोगों से लेते हैं उसमें से 190 करोड़ रुपीस तो पार्क का ये सब रेगुलर खर्चे में निकल जाता है, यानी बचता है केवल 50 करोड़ रुपए। लेकिन इस 190 करोड़ को भूल जाते हैं, मान लेते हैं कि कुछ भी करके इमेजिका अपने खर्चे कम कर लेगा, चाहे ज्यादा टिकट्स बेचेगा, चाहे सैलरीज कम करेगा, कुछ भी। और हम केवल ये मानते हैं कि जितना इमेजिका का रेवेन्यू है उससे 50% ही उसके ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस होंगे। अभी 75% है, लेकिन हम ऑप्टिमिस्टिक हो रहे हैं, हमको इमेजिका से प्यार है मान लीजिए, तो हम ऑप्टिमिस्टिक होकर मानते हैं कि नहीं, इमेजिका के एक्सपेंसेस 50% ही होंगे, यानी 120 करोड़ रुपीस ही होंगे। और बाकी जो 120 करोड़ बचा वो हुआ उसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट। अब हमको तो इमेजिका से प्यार है तो हम और ऑप्टिमिस्टिक होते हैं। हम मानते हैं कि गवर्नमेंट कोई इनकम टैक्स भी नहीं लेगा, इसने कोई डेट भी नहीं लिया था तो कोई इंटरेस्ट पेमेंट भी नहीं करना। हम सब कुछ अच्छा अच्छा मान लेते हैं और मान लेते हैं कि वो 120 करोड़ ऑफ ऑपरेटिंग प्रॉफिट ही मेरा कैश प्रॉफिट है जो मेरी जेब पे आ रहा है। तो मेरे को साल में अगर सब कुछ बहुत अच्छा है तो 120 करोड़ रुपए, 120 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट हुआ। तो अब ये 120 करोड़ रुपीस साल का मुझे इस पार्क से आ रहा है, अच्छा है कि नहीं? अगर आप इस पार्क के ओनर हैं तो खुद से पूछिए, इस चीज से आप खुश होंगे कि नहीं कि 120 करोड़ रुपए आपको साल के आ रहे हैं। अब जो थोड़ा बहुत भी बिजनेस करता है वो जानता है कि सबसे पहला सवाल ये उठेगा कि इस पार्क को बनाने में खर्चा कितना आया, क्योंकि अगर मान लीजिए ये पार्क बन गया 50 करोड़ रुपीस में और मुझे साल के 120 करोड़ रुपीस आ रहे हैं, तब तो ये बहुत अच्छा है। लेकिन अगर इस पार्क को बनाने में खर्च हो गए 1 लाख करोड़ रुपीस और 120 करोड़ रुपीस आ रहे हैं, तब ये बहुत बुरा है। तो खर्चा कितना हुआ इस पार्क को बनाने में? अब इस पार्क को बनाने में खर्चा हुआ 1600 टू 1700 करोड़ के आसपास। यानी ये एक ऐसा बिजनेस है जो आपने ऐसा मान लीजिए कि 160 रुपीस में शुरू किया और अब हर साल आपको 12 रुपीस का प्रॉफिट हो रहा है। यानी आपको अपना इन्वेस्टमेंट वसूल करने में जो पैसा आपने लगाया था वो पैसा आपको वापस मिले, सिर्फ आपका प्रिंसिपल, वो आपको वापस लेने में ही 13 टू 14 इयर्स लग जाएंगे। इसे कहते हैं payback period. ये एक बहुत अच्छा वैल्यूएशन मेथड है एसेट हैवी इंडस्ट्रीज के लिए, जिनमें अपफ्रंट कैपिटल कॉस्ट बहुत होती है, जिस बिजनेस को शुरू करने में बहुत ज्यादा पैसा लगता है उन बिजनेसेस को वैल्यू करने का ये बहुत अच्छा तरीका है, जिसे कहते हैं payback period, जो ये देखता है कि बिजनेस शुरू करने में कितना पैसा लगा और वो पैसा आप अपना इन्वेस्टमेंट निकालने में आपको कितना टाइम लग रहा है। तो 1700 करोड़ रुपीस से ये बिजनेस शुरू हुआ और हर साल आप केवल 120 करोड़ रुपीस निकाल पा रहे हैं। आपको 14 इयर्स लगेंगे सिर्फ अपना इन्वेस्टमेंट निकालने में। And why is it a bad business? क्योंकि अगर आप उस 1700 करोड़ को एफडी भी करा देते तो 14 इयर्स में आपका वो पैसा 3 टाइम्स हो जाता, 5000 करोड़ रुपए, 5000 करोड़ रुपीस तो वो वैसे ही हो जाता। इस पार्क को आपने खोला, इतनी मेहनत की, ना जाने क्या-क्या किया, तो भी आपको 14 इयर्स में अगर सब अच्छा रहा, ये हमने अभी अच्छी अच्छी चीजें मानी है कि ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस कम रहेंगे, गवर्नमेंट टैक्स नहीं लेगी, ना जाने क्या क्या, तो भी 14 इयर्स लगेंगे। रियलिटी में तो और ज्यादा लगेंगे। तो ऐसे में ये सवाल उठता है ना कि फिर ओनर ने क्या सोच के इस बिजनेस को शुरू किया, क्यों किया? कोई कॉमन मैन भी इतना सा कैलकुलेशन करके मान जाएगा कि ये बिजनेस नहीं करना चाहिए। तो इसका जवाब मिलेगा जब हम दूसरी कंपनी एनालाइज करेंगे जो है वंडरला। इस कंपनी की सारी डिटेल्स भी आपको टिकर पे मिल जाएंगी। जितनी भी भारत में लिस्टेड कंपनीज हैं सबका fundamental analysis आप टिकर पे जाके कर सकते हैं। Ticker dot Finology dot in, link description में है। तो आप जानते हैं दोनों में क्या डिफरेंस है और वंडरला ने क्या अलग किया। तो हम ये तो समझ ही चुके हैं कि इमेजिका के बिजनेस को शुरू करने का ज्यादा सेंस नहीं बन रहा है। तो वंडरला ने कैसे शुरू किया और कैसे एक्सपांड कर पाया? देखिए, वंडरला एक पार्क शुरू करता है। हैदराबाद पार्क जो है वंडरला का, वो इमेजिका के बाद में शुरू हुआ। इमेजिका के पार्क खोलने की कॉस्ट थी सिक्सटीन सेवनटीन हंड्रेड करोड़। वंडरला ने हैदराबाद पार्क खोला 350 करोड़ रुपीस में, यानी वन फोर्थ कॉस्ट में, 25% कॉस्ट में वंडरला पार्क खुल गया। कैसे उन्होंने इतने सस्ते में पार्क कैसे खोला? तो दो फर्क हैं। इमेजिका जो है वो इंडिया का डिज्नीलैंड बनना चाहता था, यानी बड़े बड़े वाटरफॉल्स, वाटर बॉडीज, झरने, तालाब, ग्रीनरी, बड़ी बड़ी themes, cartoon characters, animated screens, indoor rides, सारी वो चीजें जिसमें बहुत ज्यादा पैसा खर्चा हो रहा है। वहीं वंडरला थीम पार्क नहीं, एक अम्यूजमेंट पार्क कंसेप्ट पे आया। वंडरला का ये मानना था कि लोग अम्यूजमेंट पार्क क्यों आते हैं, झूला झूलने, तो कम से कम लैंड में ज्यादा से ज्यादा झूले भर दो। बिल्कुल वैसे ही जैसे छोटे शहरों में वो जो मीना बाजार या डिज्नीलैंड फेयर लगते हैं टेम्पररी, एक फुटबॉल मैदान जितना मैदान लो और वहां 20 झूले लगा दो, क्योंकि लोग तो झूला झूलने आ रहे हैं। तो वंडरला उसी एस्पेक्ट पे काम किया कि छोटी जगह पे ज्यादा से ज्यादा झूले भर दो, जिससे क्या होगा, लैंड कॉस्ट कम हो गई। लेकिन इमेजिका ने बड़े-बड़े waterfalls, water bodies, cartoon characters, indoor rides, बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स, लाइटिंग, साउंड सिस्टम्स, ये सब में खर्चा किया। ये बाहर पे चलता है, दुनिया भर के डेवलप्ड नेशंस में चलता है, क्योंकि वहां पेइंग कैपेसिटी ज्यादा है। तो अगर बाहर किसी डेवलप्ड देश में कोई 1700 करोड़ रुपीस का इन्वेस्टमेंट करता है तो उसे वो वसूल भी सकता है, क्योंकि वहां टिकट्स का ऑन एन एवरेज प्राइस पाँच हज़ार, छः हज़ार, फाइव टू सिक्स थाउजेंड होता है इन बड़े अम्यूजमेंट पार्क्स का। लेकिन इंडिया में इमेजिका चाह के भी 1500, 2000 के ऊपर ले नहीं पा रहा है। अगर इमेजिका भी फाइव सिक्स थाउजेंड ले पा रहा होता तो उसका जो 14 इयर्स का payback period है वो कम होकर 3-4 इयर्स का हो जाता और फिर ये बिजनेस वायबल होता। लेकिन सोचिए, अगर इमेजिका अपने टिकट प्राइस 5000 कर दे और 4 लोगों की फैमिली को एक दिन के लिए जाना है तो 20,000 का खर्चा इंडिया में कितने मिडिल क्लास लोग अफोर्ड कर सकते हैं एक दिन के लिए? नहीं कर सकते। इसीलिए टिकट आप थाउजेंड, वन पॉइंट फाइव थाउजेंड से ज़्यादा रख नहीं सकते, क्योंकि एक फैमिली एक दिन पे फाइव सिक्स थाउजेंड भी बड़ी मुश्किल से खर्च कर पाती है। तो प्रॉब्लम ये हुआ कि इमेजिका ने सोचा कि वो इंडिया में डिज्नीलैंड खोल लेगा, डिज्नीलैंड जैसा प्राइस ले लेगा और उसका बिजनेस वायबल हो जाएगा। लेकिन खुलते ही 1-2 साल में रियलाइज हुआ कि यहाँ पे डिज्नीलैंड वाले प्राइसेस लेना पॉसिबल नहीं है, यहाँ तो हज़ार दो हज़ार रुपये ही ले पाएंगे, जिसके कारण उनका payback period 3 गुना बढ़ गया और बिजनेस अनवायबल हो गया। वहीं वंडरला ने, क्योंकि उनका इन्वेस्टमेंट ही 1/4 था, उनका इन्वेस्टमेंट केवल 350 करोड़ था, तो उनके लिए अगर 1000 रुपीज पर यूजर भी मिल रहा है तो उनका payback period 5 साल का हो गया।
उनको पंद्रह साल रुकना नहीं है। तो क्योंकि उन्होंने अपना इन्वेस्टमेंट ही कम कर लिया, इसलिए उनको इन्वेस्टमेंट अपना वसूल करने में कम टाइम पीरियड लगा और उनका बिजनेस वायबल हो गया। ये एक कारण है, आगे हम और टेक्निकलिटीज डिस्कस करेंगे, लेकिन दो मेजर कारणों को और डिस्कस कर लेते हैं। एक कारण और ये कि वंडरला ने क्या किया, एक कंबाइंड टिकट रखा वाटर पार्क का और अम्यूजमेंट पार्क का, एक ही टिकट। आपको जाना है तो वाटर पार्क जाओ, जाना है अम्यूजमेंट पार्क जाओ, चाहो तो दोनों जगह जाओ। इमेजिका ने इसे अलग अलग रखा। तो क्या होता है, रिसोर्सेज का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन नहीं हो पाया। जैसे वंडरला ने पचास एम्प्लॉइज का स्टाफ रखा और उसे दिखा कि ये दो घंटे वाटर पार्क में भीड़ ज्यादा हो रही है तो ज्यादा रिसोर्सेज वहां लग गए। अगर रेनी सीजन है, अम्यूजमेंट पार्क में भीड़ नहीं है तो वाटर पार्क में ज्यादा रिसोर्सेज लग गए। सर्दियां हैं, उस तरफ भीड़ नहीं है, अम्यूजमेंट पार्क में ज्यादा रिसोर्सेज लग गए। रिसोर्सेज की शेयरिंग ज्यादा अच्छे से हो पाई। लेकिन क्योंकि इमेजिका के केस में एक्वा मैजिका, इमेजिका अलग अलग पार्क्स हैं, तो resource sharing, economies of scale उतना अच्छा नहीं आ पाया। इसके अलावा तीसरी चीज, वंडरला खुद की राइड्स भी इन हाउस बनाता है, काफी हद तक काफी राइड्स इन हाउस बनाता है। और झूलों पे अगर आपको राइड्स इंपोर्ट करनी है, विदेश से मंगानी है, तो उस पे गवर्नमेंट बहुत ज्यादा टैक्स लगाती है, जिसके कारण झूले महंगे हो जाते हैं और पार्क की कॉस्ट बढ़ जाती है। लेकिन क्योंकि वंडरला बनाती भी खुद है कुछ हद तक कुछ झूले, तो उसको वो टैक्स गवर्नमेंट को नहीं देना पड़ता, क्योंकि वो इन हाउस मैन्युफैक्चरिंग करके अपने ही पार्क में उसको लगा देती है। ट्रेडिंग या खरीदने बेचने का काम ही नहीं। तो अगर खरीदना बेचना नहीं हो रहा है तो टैक्स देना ही नहीं पड़ रहा। अब हम कुछ क्वालिटेटिव डिफरेंसेस की बात करते हैं जिसके कारण भी बहुत फर्क आया और जिसके कारण ये इंडस्ट्री मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। इस इंडस्ट्री के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को डिस्कस करते हैं। अगर इस इंडस्ट्री में कोई डोमिनेंट प्लेयर है जो आज वंडरला है, तो उसके क्या मोट्स और एडवांटेजेस हैं। पहला मोट तो ये कि जिस शहर में आप घुस गए, जिस शहर में वंडरला घुस गया, उस शहर में कोई और बड़ा कॉम्पिटिटर आने का सोचेगा नहीं, क्योंकि जैसा हमने देखा है पार्क की वाइबिलिटी तभी है, ये पार्क आपको पैसा कमा के तभी देगा अगर ऑक्यूपेंसी ज्यादा हो। तो जहां ऑलरेडी वंडरला है और वो खुद ही थर्टी फोर्टी परसेंट ऑक्यूपेंसी पे चल रहा है, कोई और फिर चार सौ पाँच सौ करोड़ रुपए लगा के एक पार्क क्यों खोलेगा जब उसको पता है ट्रैफिक बट जाना है। तो अगर आधा आधा ट्रैफिक चार हज़ार के बदले दोनों पार्क में अगर दो हज़ार, दो हज़ार लोग जाएंगे, तो जो नया पार्क है जिसने फ्रेश इन्वेस्टमेंट किया है उसको अपना पैसा रिकवर करने में ना जाने कितने साल लग जाएंगे। इसीलिए जो नए प्लेयर्स हैं वो वंडरला से कंपीट नहीं करना चाहते और वंडरला एक एक करके, अभी उनका चेन्नई पार्क बन रहा है, एक एक करके नई नई सिटीज कैप्चर करता जाता है और कोई और कंपीट नहीं करना चाहता। तो ये जो अपफ्रंट कैपिटल है कि बहुत ज़्यादा पैसा लगता है और payback period लंबा है, इसके कारण एंट्री बैरियर है। ये एक इंपॉर्टेंट मोट है एंट्री बैरियर, इसके कारण कोई और एंटर नहीं होता और वंडरला एक एक करके सिटीज कैप्चर करता जा रहा है। इसके अलावा आप ये भी देखिए कि जैसे जैसे वंडरला के पार्क्स बढ़ते जा रहे हैं उसका कैश फ्लो बढ़ता जा रहा है और उसका payback period कम होता जा रहा है। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। दो हज़ार में वंडरला ने पहला पार्क शुरू किया कोची में। तो जो वंडरला का कैलकुलेशन है हम उसी को आसानी के लिए मान लेते हैं, ये सही नहीं है लेकिन आसान रहे इसलिए मान लेते हैं कि वो कोची पार्क भी मान लीजिए 120 करोड़ रुपीस हर साल रिकवर करता है। मान लीजिए उस समय कोची पार्क को बनाने का खर्चा आया था 500 करोड़ रुपए एडजस्टेड टू इन्फ्लेशन आज के हिसाब से, यानी 4-5 साल वंडरला को लगे उस पार्क की कॉस्ट रिकवर करने में। तो एक बार उस पार्क की कॉस्ट रिकवर हो गई, फिर भी वो पार्क तो हर साल प्रॉफिट कमा ही रहा है। तो मैंने क्या किया, 5 साल में अपने 120 करोड़ रुपए निकाल लिए। अगले 5 साल 120 पर ईयर पर ईयर करके मैंने 600 करोड़ रुपीस और इकट्ठा किए और उससे 2009-2010 में मैंने सेकेंड पार्क खोला। अब मेरे पास दो पार्क्स हैं। अब दो पार्क से मुझे 120 प्लस 120 240 करोड़ रुपीस आ रहे हैं। ऐसे में अगर मान लीजिए सेकेंड पार्क को मेरे बनाने की कॉस्ट 500 करोड़ भी थी, तो 240 240 पहले साल आया, दोनों पार्क से मिला के 240 240 अगले साल आया, तो दो साल में ही मेरे सेकेंड पार्क की कॉस्ट रिकवर हो गई। मैंने दो साल और लगाए, 500 करोड़ रुपीस का कैश और दोनों पार्क से कलेक्ट किया और 500 करोड़ से तीसरा पार्क हैदराबाद में खोल दिया। अब मुझे तीन पार्क से पैसा आ रहा है 120 करोड़ रुपीस ईच, यानी 350 करोड़ रुपए मुझे हर साल अब तीन पार्क से आ रहा है। तो ऐसे में जैसे जैसे मेरे पार्क्स बढ़ते जा रहे हैं, मेरे पास कैश फ्लो बढ़ता जा रहा है और मेरा payback period कम होता जा रहा है हर नए पार्क के लिए, क्योंकि अब मैं मल्टीपल सोर्सेस से उस पार्क का पेबैक कैलकुलेट कर रहा हूं। और जैसे जैसे मेरे पार्क्स बढ़ेंगे, मेरे लिए कंपीट करना, नई सिटीज में घुसते जाना, कुछ इसी तरह की चीज डीमार्ट ने भी की। शुरू में उनके स्टोर्स धीरे धीरे एक्सपांड हो रहे थे, एक स्टोर से पैसा आ रहा था, जमा करके दूसरा स्टोर खोला, जमा करके तीसरा। अब जब 100 स्टोर्स हो गए तो 100 स्टोर से पैसा आ रहा है, तो मैं हर महीने एक नया स्टोर खोल सकता हूं। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि ये बिजनेस तभी वायबल है अगर आप इसको स्केल करते रहें और आप मल्टीपल अपने सोर्सेज बनाते रहें कैश फ्लो के लिए। एक पार्क ही आप खोल के बैठ जाएंगे और उस पर इतना पैसा लगा देंगे कि वो पैसा रिकवर करने में ही 15 साल लग जाए, तो आप एक्सपांड कब करेंगे, जिस कारण भी इमेजिका पीछे रह गया। अगेन मैं आपसे कहना चाहूंगा, ये बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, ये इंडस्ट्री मैंने इसलिए चुनी है क्योंकि इससे आप मल्टीप्लेक्स इंडस्ट्री एनालाइज कर सकते हैं, कुछ हद तक आप इससे रिटेल इंडस्ट्री भी, जैसा मैंने डीमार्ट का एग्जाम्पल दिया, उसको भी एनालाइज कर सकते हैं। तो ये लॉजिक जो है payback period का, ये मल्टीपल इंडस्ट्रीज में जा सकता है और कैसे कैश फ्लो के सोर्सेज एक्सपांड होते जाते हैं, ये मल्टीपल इंडस्ट्रीज में जा सकता है, इसलिए इसे समझाना ज़रूरी था। लेकिन ये बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है। एक डिस्क्लोजर मैं और दे दूं कि पर्सनली मैं वंडरला में बहुत सालों से इन्वेस्टेड हूं। तो अगर आपको अब ये payback period वाला एग्जाम्पल पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दबा दीजिए सब्सक्राइब बटन को और बेल आइकन को, क्योंकि इस तरह के एनालिटिकल वीडियोस मैं और लाता रहूं। और अगर आप मुझसे इंटरैक्ट करना चाहते हैं इंस्टाग्राम, ट्विटर या फेसबुक पे, तो ये तीनों ही लिंक्स आपके स्क्रीन पर अब अवेलेबल हैं। और हाँ, जाने से पहले एक सवाल, मैंने तो आपको बता दिया कि वंडरला और इस इंडस्ट्री में क्या एडवांटेजेस हैं, क्या डिसएडवांटेजेस हैं, क्या बैरियर्स हैं, क्या मोट हैं। लेकिन आपसे अब मैं पूछना चाहता हूं, कमेंट करके आप मुझे बताइए कि एशियन पेंट्स का मोट क्या है। सिर्फ ब्रांड अगर आप बोलने वाले हैं तो वो मोट नहीं है, एक अलग मोट है जो ज़्यादा लोगों को नहीं पता। मैं कमेंट में ज़रूर जानना चाहूँगा, क्या आपको पता है कि एशियन पेंट्स का मोट क्या है?